Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं शानदार बैंक HDFC bank के बारे में। यहां पर हम डिस्कस करेंगे क्या होने वाले हैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स, क्या होंगे टारगेट्स एंड क्या स्ट्रेटजी हम लेकर चलें एक मार्च के लिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पर ट्रेडेड प्राइस की। अगर फ्राइडे के दिन हम क्लोजिंग को देखते हैं तो यहाँ पर चौदह सौ पचपन रुपये छियासठ पैसे पर, सॉरी चौदह सौ पचपन रुपये छप्पन पैसे के करीब क्लोज होता हुआ HDFC bank दिखाई दिया। लेकिन जैसे ही आज के दिन ओपनिंग होती है, यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने को मिलती है और अभी देखिए गिरावट के बाद चौदह सौ उन्नीस रुपये पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। अगर बात करते हैं यहाँ पर वन आवर चार्ट की, तो देखिए दोस्तों वन आवर चार्ट पर भी गिरावट यहाँ पर बनी हुई है। तो अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स की। देखिए एक जो लेवल बना हुआ है दोस्तों चौदह सौ आठ रुपये इक्यानवे पैसे का लेवल है। इस पर आपको नज़रें बनाकर चलनी है क्योंकि इसको भी अगर ब्रेक कर जाता है तो फिर चौदह सौ रुपये की तरफ गिरता हुआ स्टॉक दिखाई दे सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट लेवल्स नीचे की तरफ होने वाले हैं, एज अ सपोर्ट इनको यूज़ करके चल सकते हैं। दोस्तों बात करें टारगेट्स की, अगर ऊपर की तरफ यहाँ से तेज़ी हमें देखने को मिलती है तो देखिए सबसे पहले जो टारगेट अचीव करेगा स्टॉक वो करेगा चौदह सौ चालीस रुपये का टारगेट। तो ऊपर की तरफ चौदह सौ चालीस का लेवल, इस पर आपको नज़रें बनानी बनाकर चलनी पड़ेगी। अगर इस लेवल को भी ब्रेक कर देता है स्टॉक तो चौदह सौ पचास रुपये की तरफ उड़ता हुआ नज़र आ सकता है। देखिए दोस्तों अगर आपके पोर्टफोलियो में पहले से ही HDFC bank hold है, कंटिन्यू होल्ड करके रखें, बिल्कुल भी सेल ना करें। बात करें कहाँ पर बना हुआ है बाइंग का मौका, इस समय बाइंग करें या नहीं, तो हमारे हिसाब से देखिए दोस्तों बाइंग का जो मौका है वो चौदह सौ अट्ठासी रुपये के करीब यहाँ पर ऊपर की तरफ बना हुआ है। तो ये काफ़ी ऊपर है अभी प्राइस, तो यहाँ पर हमें थोड़ा वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाकर चलनी पड़ेगी HDFC bank में बाइंग की। तो हमारे हिसाब से अभी बाइंग को अवॉइड करें। अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक है कंटिन्यू होल्ड करके रखें और इन लेवल्स पर आपको ध्यान रखना है। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है HDFC bank में। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।